आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं एनसी के न्यू साइट के बारे में कि क्या-क्या चेंजिस है और हम लोग जो डेटा देखते हैं आज इस वीडियो में डिसक्स करने वाली हूँ तो जो भी लोग इस चैनल के उपर नहे हैं उन लोग को मैं बताना चाहूंगी मैं इस चैनल पे निफ्टे 50 और बैंक निफ्टी के उपर वीडियो रेग्यूलर्ली अप्लोड करती हूं सम्टाइम्स ट्रैवल के वीडियो भी अप्लोड करती हूं और जब कभी भी टाइम मिलता है तब मैं एक एजुकेशन परपस में या फिर किसी स्टॉप को लेके वीडियो अप्लोड कर देती हूं तो आपने अगर इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज जल्दी से सब्सक्राइब कर लो और बैल नोटिफिकेशन को प्रेस कर दो ताकि आगे आने वाले वीडियो की जानकारी आपको सही से आती जाए और जिन लोगों ने अभी तक चैनल मेंबर्शिप जॉइन नहीं की है तो प्लीज जल्दी से चैनल मेंबर्शिप जॉइन कर लो चैनल मेंबर्शिप जॉइन वीडियो जो है वो time to time मिलते रहेंगे आपके queries का आपको early reply मिलेगा तो यह सारे benefits है यह सिर्फ और सिर्फ आपको चैनल मेंबर्शिप जॉइन करने के बाद ही मिल सकते हैं तो जल्दी से चैनल मेंबर्शिप जॉइन कर लो नीचे description box में मैंने link आपको provide की हुई है वही अगर आप देखोगे तो subscribe button के वाजू में आपको एक और icon दिखेगा join button करके तो वहां से भी आप चैनल मेंबर्शिप जॉइन कर सकते हो तो जल्दी से चैनल मेंबर्शिप जॉइन कर लो एक और important बात यह है कि upstock मेरे subscribers के लिए एक free dmat account opening scheme लेके आया है साथ ही साथ आपको 28,000 त free dmat account मिल रहा है तो यह इससे भी बहुत बढ़िया बात है तो आपको जरूर इस विदा का लाप लेना चाहिए नीचे description box में मैंने link आपको provide की हुई है उस link के तुरू जाके आप अपना free dmat account open कर सकते हो तो जल्दी से इस विदा का लाप लीजिए गया सो अभी हम लोग start करते हैं हमारा आज का वीडियो तो अभी मेरे सामने जो है वो NAC की new website है और NAC की new website बहुत ही बढ़िया दिखाई दे रही है मुझे old version से तो open करने के बाद ही आपके सामने कुछ ऐसा page जो है वो open होता है सो अभी हम लोग एक एक करके जो important points है वो ही सिर्फ discuss करने वाले हैं बाकी जो भी points होंगे वो हम लोग बाद में जो वीडियो में बनाती हूँ everyday nifty और bank nifty के लिए उसमें मैं cover कर दूँगी फिलाल इस वीडियो में कुछ important points के ओपर ध्यान देते हैं तो पहले तो अगर आपको यह page ज्यादा बड़ा नहीं चाहिए तो आप यह से छोटा कर सकते हो उसके बाद में आपको जो है वो indices मिलते हैं first है nifty उसके बाद में nifty next 50 उसके बाद में nifty mid cap उसके बाद में nifty auto और nifty bank तो आपको यह जो सारे indices front page पे ही मिल जाते हैं वही आज के मतलब जो last station हुआ है उसके top five stocks gainers और losers मिलते हैं अगर आप यहाँ पे view all कर दो तो आपको detail में यहाँ पे जो भी है वो मिल जाएंगे आप यहाँ पे ascending और descending करके आप देख सकते हो कि कौन सा stock कितना चड़ा है और कौन से stocks जो है वो negative चल रहे है nifty 50 के अंदर वही open के होए page पे मतलब home page पे ही आपको nifty का ये जो chart है वो मिल जाता है आप यहाँ से technical charts भी देख सकते हो क्लिक करके वही अगर आपको stocks देखने है nifty 50 के तो आप यहाँ पे click करके जो देख सकते हो nifty के stocks आपको just simply यहाँ पे scroll करना है अगर आप देखोगे तो यहाँ पे ऐसे scroll नहीं होगा लेकिन अगर आप box में जाके scroll करोगे तो आपको stocks जो है वो नीचे मिल जाएंगे nifty 50 के उसी तरह आप अगर nifty next 50 के बारे में देखना चाते हो तो आपको यहाँ पे click करने के बाद मिल जाएंगे nifty mid cap 50 के बारे में मिल जाएंगे उसी तरह अगर आपको nifty bank के बारे में देखना है तो nifty bank के उपर आप click करके आप nifty bank का जो chart है वो देख सकते हो उसके साथ साथ आप जो है nifty bank के gainers और losers देख सकते हो तो home page के उपर आप कुछ ऐसे मिल जाता है वही अगर आपको जो आपके पसंद के indices है जिस पे आप काम कर उसी को देखना है तो आप यहां से कस्टमाइज भी कर सकते हो यह एक option यहां पर nifty nse के new website के उपर आपको दिया हुआ है view all indices करके आप जो है वो यहां पर सब indices देख सकते हो nifty 50, nifty next 50, nifty 100, nifty 200 तो वहां पर click करके आप लोग जो है वो सारे के सारे indices देख सकते हो next अगर बा लोगे सब्सक्राइब के बारे में New security futures के बारे में देख ना चाते हो Nifty bank futures के बारे में देखना चाते हो तो मिल जाएंगे यहां पर जिस्त आपको click करना है उसके बाद में अगर हम लोग देखे reference rates दिया हुआ है यह और fourth one है market 10 이건 तो आप यहां पर देख सकते हो market 10 उन ओर ज जाएगा मार्केट डेटा, इन्वेस्ट, लिस्ट, ट्रेड, रेगुलेशन, लॉन और रिसॉर्स यह आपको टैब मिल जाएगे तो हम लोग एक एक करके जो important हमारे लिए है, वो पहले देख लेते हैं, about में आपको जो important है, वो holidays है, ट्रेडिंग के कौन-कौन से holidays है, वो आपको यहाँ से पता चल जाएगा, वही market data में अगर हम लोग जाए तो pre-open market हमें मिल जाएगा, pre-open market यहाँ पे आपको मिल जाएगा, market data में, उसके बाद में equity and SME market आपको यहाँ पे मिल जाएगा, यहाँ से आपको simply जो अपना indices है, वो select करना है, nifty bank आपको चाहिए, nifty 50 चाहिए, nifty next 50 चाहिए, वो आपको यहाँ से मिल जाएगा, उसके बाद में आपको indices मिल जाएगे, यहाँ पे, click करने के बाद, आपको यहाँ पे indices के charts मिल तो आप simply यहाँ से ascending, descending कर सकते हो, last change, volume, value यह आप ascending, descending कर सकते हो, यहाँ पे तो यह बहुत ही बढ़िया feature है, मेरे ख्याल से, वही अगर हम लोग देखे, invest में तो invest में आपको यह जो सारे options है, how to open an trading account, protection from fraud, investors awareness program, charges and taxes, investment limits for FIS, तो आपको इन सब के बारे में जो है, वो जानकारी मिल जाएगी, तो आपको यह बहुत फाइदे मन रहेगा, आप यह जो सारी चीजे है, जो new लोग है, जो beginners है फिलाल, उनके लिए about और यह invest वाला जो tab है, वो बहुत ही जादा फाइदे मन है, आपको जरूर पढ़ना चा Capital, Onboarding, Process, Primary Market, Primary Market, SME, तो यह जो सारी चीजे है, वो आपको लिस्ट में मिल जाएगी, ट्रेड में क्या है, ट्रेड में आपको, Process and Facts, Eligibility, Criteria, Fees, Deposits, Using, यह सब आपको ट्रेड में मिल जाएगे, Regulations में आपको क्या मिल रहा है, Exchange, Market Rules and Regulations क्या क्या है, Market Surveillance क्या है, Exchange Disclosures, Defaulting Clients, यह सब आपको चीजे जो है, वो Regulations में मिल जाएगी, Learn, यह एक Tab जो है, वो आपके लिए बहुत ही बढ़िया है, तो जो भी लोग नए हैं, जो लोग ज़्यादा Share Market के बारे में नहीं जानते हैं, तो आप लोग जो है, वो यहाँ पर आके पढ़ सकते हो, NSE के साइट के उपर ही आपको इतना ज्यादा Knowledge मिल जाएगा Share Market के बारे में कि आपको कई और जाने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी, Learn में आपको About NSE Academy, Get Started for NSE FM, Certification Modules, यह सब के बारे में आपको मिल जाएगा, Online Interactive Courses होते हैं, NSE के साइट के उपर तो वो भी आपको पता चल जाएंगे, Students Requirement Modules for Undergraduates, Modules for Dealers, यह सब चीज़े आपको यहाँ पर मिल जाएगी, Resources में आपको क्या-क्या मिल रहा है, Circular, Press Releases, Holidays, Contingency Drill, Media Center, Delhi Market Report जो है, वो आप लोग यहाँ से डाउनलोड कर सकते हो, यह दे को Equity and SME Market के लिए, अगर आपको रिपोर्ट चाहिए, भाव कापी चाहिए, तो आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हो, रिसोर्स में जाके आपको Delhi Market Reports में जाना है, आपको रिपोर्ट जो है, वो डाउनलोड करके मिल जाएंगी, वही यहाँ पर आपको Historical Reports मिल जाएंगे, Forms and Formats मिल जाएंगे, Delhi Market Reports, Forms and Formats, Business Growth and Volume, यह सब आपको जो रिपोर्ट चाहिए, वो आपको Resources में जो है, वो मिल जाएंगे, तो यह है उपर के टैप, वही अगर आपको किसी Stock के बारे में जानना है, तो Simply आप उस Stock के कुछ Letters जो है, डाल सकते हो, फिर आपके सामने, उस Stock के बारे में सब कुछ यहाँ पर मिल जाएगा, उस Stock की Last Price क्या थी, प्रीवियस क्लोज, ओपन कितने में हुआ क्लोज, यह सब आपको जो मिलता है, NSE के साइट के उपर वही ऐसे, Intraday Low High कितना था, 52 Week High Low कितना था, Market Depth आपको यहाँ पर मिल जाएगी, Pre-Open Market, Intraday Chart, Corporate Action, Historical Data, Glossary यह सब आपको चीज़े यहाँ पर जस्ट सीम्पली स्क्रोल करके आपको मिल जाएगी नीचे, आपको सिर्फ यहाँ पर उस Stock के बारे में डालना है, तो अभी Next Important बात यह है कि Option Chain Data कहाँ पर है, तो Option Chain Data जो है, जो हम लोग रोज यूज करते हैं, Nifty Bank Nifty के लिए आपको Market Data में जाके आपको यह तीन टाब जो है वो नीचे दीख जाएंगे, Market Snapshot, Option Chain और Technical Chart, तो यहाँ पर है हमारा Option Chain Data, तो आप देख सकते हो, आप यहाँ से सिंपली अपना जो Indices है, जिसकी Option Chain आपको देखनी है, वो यहाँ पर आप क्लिक कर सकते हो, Nifty की देखनी है, बैंक Nifty की देखना चाहते हो, वो यहाँ पर सिलेक कर सकते हो, और उस Stock Indices की Expire, जो आपको देखनी है, वो आप यहाँ से सिलेक कर सकते हो, तो कुछ ऐसे Option Chain Data जो है, वो शो हो रहा है, अगर हम लोग Option Chain Data देखे यहाँ पर, तो 11,700 के ओपर 21,555 का ओपन इंट्रेस बता रहा है, वही अ हम लोग Old Website के ओपर जाए, तो Old Website के ओपर हमें जो है, वो 16,13,000 ऐसे सब दिखाई दे रहा है, और यहाँ पर सिर्फ 21,000, यह क्या मतलब है, तो ऐसी कोई बड़ी वात नहीं है, अगर आप देखोगे, आप जो है, वो Nifty का Lot Size रहता है, 75 का, उससे इसको Multiply करोगे, तो आंसर मिलेगा, मतलब 10,00,20,00, यह जो हमें दिखाई देते है, Old Website के ओपर, तो हमें यहाँ पे, वो 75 मल्टिप्लाइ करके, अगर हम लोग देखेंगे, तो हमें वही प्राइज मिलेगा, वही open interest मिलेगा, तो आप लोग देख सकते हो, options in data, same है, change in OI, volume, IV, last trading price, यह सब बाकी कुछ changes नहीं है, सिर्फ आपको multiply करना है, 75 से, मतलब Nifty का जो lot size है, उससे, अब बैंक Nifty की बात करें, तो बैंक Nifty का lot size रहता है, 20 का, तो आपको 20 से multiply करना है, आपको वही जो है, वो open interest मिल जाएगा, तो बाकी की सारी चीजे वही है, और यह अगर हम लोग बात करें, इस website के बारे में, तो NSE के website जो है, वो बहुत ही बढ़िया है, फीचर है, नए-ने features है, तो मेरे ख्याल से website बहुत ही बढ़िया रहेगी, और आगे हमें इसी के उपर काम करना है, तो कुछ रह भी गया होगा, तो आप मुझे comment section में पूछ लिया करो, आपको कुछ समझ में नहीं आया है, NSE के new website के उपर कुछ problem है, तो मैं next video में cover कर लोगी, क्योंकि हमें अभी इसी website के उपर काम करना है, September से, तो अगर आपको old website भी देखनी है, तो अगर यहाँ पर आप देखोगे, click here, जो old website का access है, वो आपको यहाँ से मिल जाएगा, यहाँ पर simply click here करना है, औ आप लोग जो है, वो old website के उपर पहुच जाओगे, तो बस आज के लिए इतना ही था, I hope कि आपको समझ में आ गया होगा, और कुछ भी doubt रहेगा, तो नीचे comment section में पूछ लिया करो, मैं आपको answer कर दूँगी, तो अभी आज के लिए इस video के लिए बस इतना ही था, अगर वीडियो अच्छा लगा होगा, तो एक like जरूर कर देना, वीडियो अगर बहुत ज़दा अच्छा लगा है, तो share कर देना अपने friends, family के साथ, जिनको भी ये video useful है, उन सब के साथ इस video को जरूर शेयर करना, और उन सब को कहना, इस channel को subscribe करने के लिए, वही अगर आपने मु बवाय टेक केर और ट्रेड केरफुली